गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम Bryophytes के कुछ जनरल डिस्कशंस, कैरेक्टर्स और उसके वर्गीकरण पे बात करेंगे। तो जैसा कि हमने Bryophytes के जनरल कैरेक्टर्स देखे थे और उसमें हमने ये देखा था कि जो Bryophytes हैं उनकी जो मेन प्लांट बॉडी है वो गैमेटोफिटिक प्लांट बॉडी होती है और जो स्पोरोफिटिक प्लांट बॉडी है या स्पोरोफाइट है वो गैमेटोफाइट पे पूरी तरीके से डिपेंडेंट होता है। तो जो मेन प्लांट बॉडी है गैमेटोफाइट वो दो तरीके के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स बनाती है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, जिनको एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया कहा जाता है। ये हैप्लॉइड गैमेटोफाइट पे डेवलप होते हैं और एंथ्रीडियम से एंथ्रेजॉइड का निर्माण होता है एंथ्रीडियम में, और आर्चिगोनियम में एग का निर्माण होता है। और इन दोनों के युग्मन के लिए, फर्टिलाइजेशन के लिए जल की आवश्यकता होती है, इसलिए हम Bryophytes को एम्फीबियन प्लांट्स भी कहते हैं। और फर्टिलाइजेशन के बाद में जो टू एन स्ट्रक्चर बनता है जाइगोट, ये जाइगोट जो है वो स्पोरोफिटिक जनरेशन जो टू एन जनरेशन है उसकी पहली कोशिका होती है और यहाँ पे गैमेटोफिटिक जनरेशन ख़त्म हो जाती है। तो जाइगोट के बनने के बाद में जब जाइगोट डेवलप होता है एम्ब्रियो में, और एम्ब्रियो से एक छोटा स्पोरोफाइट बनता है जो कि फीमेल गैमेटोफाइट पे ही डिपेंडेंट होता है। ये स्पोरोफाइट जो है इसके तीन पार्ट्स होते हैं बेसिकली, फुट, सीटा और कैप्सूल। और जो प्रिमिटिव Bryophytes हैं जैसे रिक्शिया, मार्केंशिया, इसमें सीटा जो है वो नहीं पाया जाता और एक सिंपल कैप्सूल ही पाया जाता है। और इस कैप्सूल की जो कोशिकाएं होती हैं जिन्हें हम लास्ट में डिफ्रेंशिएटेड होते होते मदर स्पोर मदर सेल्स बनती हैं, ये स्पोर मदर सेल जो हैं द्विगुणित होती हैं, टू एक्स होती हैं, और यहाँ पे स्पोरोफिटिक जनरेशन की समाप्ति हो जाती है। जैसे ही स्पोर मदर सेल में रिडक्शन डिवीजन या मियोसिस या अर्धसूत्री विभाजन होता है, ये अर्धसूत्री विभाजन के बाद में यहाँ पे चार स्पोर्स बनते हैं। एक स्पोर मदर सेल में चार स्पोर्स बन जाते हैं और स्पोर्स जो हैं वो गैमेटोफिटिक जनरेशन जो अगली जनरेशन है उसकी पहली कोशिका होती है, क्योंकि ये हैप्लॉइड होते हैं। और इनके जर्मिनेशन से जो प्रिमिटिव Bryophytes हैं उसमें तो एक जर्म ट्यूब बनती है और उससे ये जो थैलस है ब्रायोफाइटा का वो डेवलप हो जाता है, जो गैमेटोफाइट है वो बनता है, जो मेन प्लांट बॉडी है ब्रायोफाइट की। और जो हायर Bryophytes हैं, फर्न, वो फ्यूनेरिया वगैरह, इसमें एक स्पोर के जर्मिनेशन के बाद में एक स्ट्रक्चर डेवलप होता है जिसे प्रोटोनीमा कहा जाता है। और प्रोटोनीमा के विभाजन और विभेदन से नई गैमेटोफाइट, नया गैमेटोफाइट जो हैप्लॉइड है, उसका निर्माण होता है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि दोनों पीढ़ियाँ जो युग्मकोद्भिद पीढ़ी है, गैमेटोफिटिक जनरेशन है, और जो स्पोरोफिटिक या बीजाणुद्भिद जनरेशन है, वो बारी बारी से एक के बाद एक उनमें एकांतरण पाया जाता है। ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन हमें स्पष्टतया देखने को मिलता है। अब क्योंकि ये दोनों जो जनरेशन है वो एक दूसरे से देखने में और फिजियोलॉजिकली बिल्कुल अलग होती हैं, इसलिए इस तरीके के पीढ़ी एकांतरण को हिट्रोमॉर्फिक ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन भी कहते हैं। यहाँ ये बात और हम देखेंगे कि जो ब्रायोफाइट्स हैं और जो अभी तक हमने कुछ एल्गी के बारे में पढ़ा है, तो एल्गी और ब्रायोफाइट्स में क्या समानता है? दोनों की ही प्लांट बॉडी जो है वो थैलॉइड प्लांट बॉडी है। दोनों में वेस्कुलर बंडल्स नहीं पाए जाते, ट्रू रूट्स नहीं होती, और जो डोमिनेटिंग फेज़ है लाइफ साइकिल में वो गेमिटोफिटिक या एन या हैप्लॉइड फेज़ जो है वो डोमिनेटिंग फेज़ होता है, प्रमुख फेज़ होता है। और क्योंकि क्लोरोफिल होता है, हरे होते हैं, तो ये स्वपोषी भी होते हैं। इसमें जो एंथ्रेजॉइड्स हैं वो फ्लैजिलेटेड होते हैं दोनों में, और जो क्लोरोप्लास्ट हैं वो भी ब्रायोफाइट की जो वेजिटेटिव सेल्स हैं और जो ग्रीन एल्गी हैं दोनों में एक जैसे होते हैं। दूसरी बात, जो रिजर्व फूड मटेरियल है वो भी एल्गी में ज़्यादातर स्टार्च के रूप में देखा है हमने, और ब्रायोफाइट्स में भी वो स्टार्च के रूप में है। लेकिन जो हमने एल्गी पढ़ी हैं और जो हम ब्रायोफाइट्स पढ़ने वाले हैं उसमें स्ट्रक्चर में कुछ असमानताएं भी पाई जाती हैं। जैसे जो एल्गी हैं या जो थैलोफाइटा के मेंबर हैं वो ज़्यादातर एक्वेटिक होते हैं, जबकि ब्रायोफाइट्स जो हैं वो टेरेस्ट्रियल भी हो सकते हैं। और जो एल्गी में थैलस जो है वो यूनिसेलुलर से लेके फिलामेंटस तक होता है, जबकि ब्रायोफाइट्स में जो थैलस है थोड़ा विकसित एल्गी से पेरेन्काइमेटस सेल से बना हुआ होता है। एल्गी में जो एसेक्सुअल स्पोर्स हैं वो जो अनुकूल परिस्थितियाँ होती हैं तब बनते हैं, जबकि यहाँ पे एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाला जो भाग है वो जब इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं पाया जाता है। जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो इसमें आइसोगेमस, एनाइसोगेमस या ऊगेमस प्रकार का होता है एल्गी में, जबकि ब्रायोफाइट्स में ये ज़्यादातर ऊगेमस प्रकार का ही होता है। एल्गी में जो ऊगोनियम होता है वो एक कोशिकी या बिना जैकेट वाला होता है, जबकि ब्रायोफाइट्स में जो ऊगोनियम है जिसको यहाँ आर्चिगोनियम कहा जाता है, ये एक जैकेट युक्त विशिष्ट स्ट्रक्चर होता है। और एल्गी में कोई एम्ब्रियो नहीं बनता, जबकि ब्रायोफाइट में एम्ब्रियो का निर्माण भी होता है। तो ये तो कुछ इसके जनरल फीचर्स हो गए ब्रायोफाइट्स के। अब हम इसके क्लासिफिकेशन के बारे में बात करेंगे कि ब्रायोफाइट्स का जो क्लासिफिकेशन है वो ये क्योंकि एक फर्स्ट लैंड प्लांट्स इनको कहा गया है, ये ऐसे पौधे हैं जो कि टेरेस्ट्रियल कम्युनिटी में अपना जो है लाइफ है वो सफलतापूर्वक पूरी कर लेते हैं। समय समय पर ब्रायोफाइट्स के कुछ वर्गीकरण दिए हैं और ये जो टर्म थी ब्रायोफाइटा, यहाँ ये बताना भी उचित होगा कि जो ब्रायोफाइटा टर्म है वो सबसे पहले ब्राउन साइंटिस्ट ने 1864 में दी थी, जिसमें उन्होंने एल्गी, फंजाई और लाइकेंस और मास मॉसेस इन सबको एक ग्रुप में रखा था। लेकिन बाद में जैसे जैसे स्टडीज़ हुई तो एल्गी, फंजाई और लाइकेन को तो एक अलग सेपरेट डिवीज़न थैलोफाइटा में रखा गया और जो नॉन वेस्कुलर प्लांट्स थे, जो लिवर वर्ट्स थे, जो मॉसेस थे, उनको ब्रायोफाइटा ग्रुप में रखा गया। तो सबसे पहले जैसे इकलर साइंटिस्ट जो थे उन्होंने 1813 में ये बताया कि ब्रायोफाइटा में दो क्लासेस हैं, एक तो हिपैटिसी और दूसरा मुसाई। हिपैटिसी मतलब लिवरवर्ट्स जो लिवर के आकार के होते थे, और दूसरे जो मॉसेस जिनको कहा जाता है वो मुसाई क्लास में रखा, उनको रखा गया। उसके बाद एंगलर साइंटिस्ट ने 1892 में उन्होंने दो, मतलब इसको जो ब्रायोफाइट्स हैं उनको दो क्लासेस में विभक्त किया और हर क्लास को जो भी इसकी क्लासेस थी जैसे हेपेटिसी और मुसाई थी, उनको उन्होंने तीन तीन ऑर्डर लेवल तक स्टडी किया और तीन तीन ऑर्डर में इसको बताया। तो एंगलर ने ब्रायोफाइटा की दो क्लासेस तो थी, हिपैटिसी और मुसाई। अब उन्होंने हिपैटिसी के तीन ऑर्डर बताए, मार्केंशियल्स, जंगरमेनियल्स और एंथोसिरोटिल्स। और मुसाई के भी तीन ऑर्डर्स बताए, स्फैग्नेल्स, एंड्रियल्स और ब्रायल्स। तो ये तीन तीन ऑर्डर में इन्होंने दोनों क्लासेस को बांट दिया। बहुत सारे ब्रायोलॉजिस्ट हैं जिसमें से कुछ नाम मैं यहाँ बताना चाहूँगी। बेसे, वर्दून, बॉवर, वेटेस्टीन, इवांस, एंगलर। इन्होंने जो बेसिक क्लासिफिकेशन इकलर और एंगलर का भी हमने देखा उसको फॉलो किया। लेकिन हॉवे जो साइंटिस्ट थे 1899 में, उन्होंने जो इस, अभी हमने देखा कि ऑर्डर जो था एंथोसिरोटेल्स, हिपैटिसी का ऑर्डर, तो उसको उन्होंने जिसमें केवल एक मतलब एंथोसिरोस और एक दो जेनेरा और भी थे, उसको उन्होंने कहा कि ये हिपैटिसी के मेंबर से बिल्कुल अलग हैं। इसलिए उन्होंने ये सजेस्ट किया कि जो एंथोसिरोटेल्स है उसको ऑर्डर लेवल नहीं, उसको क्लास के रूप में, ब्रायोफाइटा की तीसरी क्लास के रूप में पढ़ा जाए। तो होवे के हिसाब से जो ब्रायोफाइटा थे उसके तीन डिवीज़न किए गए, हिपैटिसी, बीच में एंथोसिरोटीज, जो एंथोसिरोटेल्स था उसको हायर क्लास का दर्जा दे के क्लास बना दी गई और तीसरा ऑर्डर इसमें क्लास हुई मुसाई। तो ये जो सब होवे का जो व्यू था वो बहुत और भी मॉडर्न साइंटिस्ट ने इसको सपोर्ट किया, जिसमें कैम्पबेल, तख्ताजन, स्मिथ, वार्डलॉ ये सब थे। तो उन्होंने इस ये मान लिया कि ब्रायोफाइटा की तीन क्लासेस होंगी। अब जो तख्ताजन थे उन्होंने एंथोसिरोटी को, सिरोटीज जो था उसको एंथोसिरोटी कहा, A N T H O C E R O T A E, Anthocerotae कहा। और प्रोस्क्योर ने, प्रोस्क्योर जो साइंटिस्ट थे उन्होंने बाद में एंथोसिरो जो ये नाम थे इनके नाम बदल के उन्होंने इसको जो international code of botanical nomenclature है उसके हिसाब से इन तीन क्लासेस का नाम कर दिया। जो हिपैटिसी क्लास थी उसको हिपैटिकॉप्सिडा कहा गया, एंथोसिरोटी क्लास को एंथोसिरोटॉप्सिडा कहा गया और जो मुसाई क्लास थी उसको उन्होंने ब्रायोप्सिडा कहा। तो प्रोस्क्योर ने बेसिकली आईसीबीएन के हिसाब से इन तीन क्लासेस में इनको बता दिया। अब उसके बाद में ये जो हेपेटिकॉप्सिडा थे, हेपेटिकॉप्सिडा को उन्होंने चार क्लासेस में, चार ऑर्डर में डिवाइड किया, जिसमें जिनके नाम है मार्केंशियल्स, स्फीरोकार्पेल्स, जंगरमेनियल्स और कैलोब्राइल्स। और एंथोसिरोटॉप्सिडा में एक ऑर्डर था एंथोसिरोटेल्स। और ब्रायोप्सिडा जो था उसमें ऑर्डर से पहले उन्होंने इसकी तीन क्लासेस, तीन सब क्लासेस, क्लास तो ब्रायोप्सिडा है लेकिन तीन सब क्लासेस भी बनाई जिनके नाम उन्होंने दिए तीन सब क्लासेस के, स्फैग्निडी और एंड्रिएडी और ब्राइडी। तो ब्रोस्क्योर ने ब्रायोप्सिडा को तीन सब क्लासेस में और फिर उसके बाद में सत्रह ऑर्डर में क्लासीफाई किया है। तीन जो इसकी सब क्लासेस हैं वो हैं स्फैग्निडी, एंड्राइडी और ब्राइडी। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि जो ब्रायोफाइट्स हैं उनका क्लासिफिकेशन हमने ऑर्डर लेवल तक देखा है। अब इसमें से जो हमारे कोर्स में ब्रायोफाइट्स हैं उसमें हम पढ़ेंगे ऑर्डर मार्केंशियल्स और ऑर्डर एंथोसिरोटेल्स और हम उसका फ्यूनेरिया जो ब्राइडी है उसके सब क्लासेस के बारे में भी कुछ आइडिया लेंगे। Thank you very much. इसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे। Thanks.